मैं पहली बार अयोध्या आया हूं और मुझे ऐसे लगता है कि यहाँ अगर सांस लें तो राम की भक्ति आ, आ, हमारी सांस सांस में जाती है, क्योंकि इतनी ऊर्जा है यहाँ पर, इतना लोग इतने खुश है, इतना उन्माद है, इतनी एक लहर है भक्ति की इस वक्त, और और एक बहुत उत्सुकता है लोगों में कि लल्ला पाँच सौ साल के वनवास के बाद वापस अयोध्या आ रहे हैं। और बहुत खूबसूरत माहौल भी है, क्योंकि मुझे लगता है ईश्वर ने हमेशा, राम भगवान ने हमेशा जोड़ा है देश को, लोगों को, कुनबों को, समाजों को हमेशा जोड़ा है। शबरी के बेर खाकर भी ट्राइबल लोग को उन्होंने अपने साथ में जोड़ दिया राम जी ने। तो इसी तरह राम जी इस वक्त हर समाज, हर धर्म के, उत्तर के, दक्षिण के, पूरब पश्चिम के लोगों को जोड़ रहे हैं। एक राष्ट्र पर्व हो रहा है, एक विश्व पर्व हो रहा है, जिसमें हम रामलला के अयोध्या वापस आने को सेलिब्रेट कर रहे हैं। करोड़ों दिलों में दिवाली हो रही है।
लेकिन एक तबका है जो इस पूरे धार्मिक आयोजन को राजनीतिक आयोजन कह रहा है कि ये सब सिर्फ राजनीति है।
वो सिर्फ एक राजनीतिक तबका है जो ये सारी बातें कर रहा है। मुझे लगता नहीं है कि आम आदमी को कोई दिक्कत है या कोई प्रॉब्लम है। आम आदमी तो बहुत खुश है। आज मैं जब अयोध्या में शहर में गया था तो इतने यंग लोगों से मिला, बातें की। जहाँ बेरोज़गारी थी वहाँ पे आज एक लड़का सिर्फ चाय बेच रहा है तो इतने लोग आ रहे हैं, पर्यटक इतने हो गए हैं। अयोध्या की एक्साइटमेंट इतनी हो गई है कि वो दिन के दो तीन हज़ार रुपये कमा रहा है चाय बेच के सिर्फ। जहाँ पे ज़मीन की वैल्यू दो हज़ार रुपये स्क्वायर फुट नहीं थी, आज दस हज़ार रुपये स्क्वायर फुट हो गई है। तो कहीं ना कहीं एक सांस्कृतिक लाभ हुआ है, एक नैतिक लाभ हुआ है, धार्मिक लाभ हुआ है, लेकिन आर्थिक लाभ भी हुआ है। व्यवसाय बहुत बड़ा है लोगों का और पूरे देश में ये बढ़ता जाएगा। और रामायण सर्किट का जो एक टूरिज्म होगा, जो मोदी जी इस वक्त कर रहे हैं, जो आदि शंकराचार्य जी ने किया था हजार साल पहले, जहां उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम को जोड़ा था खुद चल के, स्वयं चल के, और जो मोदी जी अब कर रहे हैं कि राम जी जहां जहां गए हैं, जहां जहां बड़े बड़े मंदिर हैं राम जी के, उन सब जगह मोदी जी भी जा रहे हैं। तो लोग इससे प्रेरणा लेंगे, देश विदेश के लोग आएंगे और रामायण टूरिज्म करेंगे, रामायण सर्किट करेंगे, और इससे पूरे देश में आ, आ, संभावना भी बढ़ेगी और व्यवसाय भी बढ़ेगा।
जब हम ये बात कर रहे हैं तो एक प्राण प्रतिष्ठा कल होगी और जो इतने दिनों से रामलला विराजमान थे वो आज संध्या आरती के बाद एक अब नए मंदिर में, एक नए घर में प्रवेश कर रहे हैं।
बहुत खूबसूरत बात है। मुझे लगता है कि हम राम जी को इतने अलग अलग रूप से देखते हैं। जब मैं पाँच साल का था और मेरी दादी मुझे राम जी की कहानियाँ सुनाया करती थी, आ, तो एक अलग रूप था राम जी का। जब दस साल को हुआ और मैं राम जी को रामायण में टीवी में देखा करता, अरुण गोविल जी प्ले किया करते थे, तो एक अलग रूप था। जब बीस साल का हुआ, जब पच्चीस साल का हुआ, जब पुत्र बना, जब पिता बना, तो हम राम जी को अपनी उम्र अनुसार अलग तरीके से देखते जाते हैं, अलग अलग रूप से देखते जाते हैं, अलग अलग उनसे प्रेरणा लेते हैं अपनी स्टेज ऑफ लाइफ के अनुसार। तो मुझे लगता है कि जो बाल रूप है वो बहुत प्यारा, बहुत इनोसेंट, बहुत मासूमियत वाला रूप है। आ, उसमें बहुत मज़ा आएगा देखने के लिए। और मैं चाहता हूँ कि एक या दो नहीं, राम जी के कई रूप हम देखते रहें।